खबर कानपूर से हैं जहां भोपाल से तसक्री करके यूपी में खपाने के लिए आ रही गांजे की बड़ी खेप क्राइम ब्रांच ने पकल ली पुलीस ने गांजा लेकर आ रहे पांच अव्युक्तों को कारवा पैसट किलो गांजे के साथ पकला पकले के अव्युक्तों में से दो कन्नोज और तीन मद्यपदेश के हैं पकले के अव्युक्तों की पहचान को तुवाली कन्नोज निवासी दीपक सविता वा अनुश कुमार मद्ध पेदेश निवासी राकेश मीडा, उमाशंकर मीडा, मुकेश कुमार राथोड के रूप में हुई है पकड़े गया व्युक्तों के पास से तरीब 13 लाख रुपए की कीमत का 65 किलो गांजा बरामत किया गया है तस्कری में प्रयो किये जाने वाली कार बरामत हुई है थाना रेल बजार पुलिस क्राइम ब्रांच तस्कری के पूरे नेटफर को खांगाज रही है और आसपास के सभी जिलों में यह सप्लाई करते हैं इसमें इनका लाने का एक यूनिक तरीका है जो अल्टो कार होती है उसके अंदर जो गैस سिलंडर होता है फ्यूल सिलंडर उसके अंदर ये पैकिंग करके लाते हैं सामानिता अगर कोई उसको देख भी ले सब्सक्राइब करें और मद्यप्रदेश के राकेश मीना उमा शंकर मीना और मुकेश कुमार राठोड इन लोगों को पुलिस ने गिरफतार करके जेल भेजने करवे कि अभी इन्हों ने पुछता से बताया कि और जो इनका ग्रेंग है क्या उनकी नाम लिये हैं यह तो होलसे मेल की बाखने inaire करते थे और वेस्तेैं और यहाँ जो लोकल रिटेलर के रूप में इन से काम करते थे उनकी भी हमें काफी information मिली है वो कानपूर के बाहर के भी कई जिलों में माल जाता था इसमें कुछ मिक्स्चर भी करकर भेशते थे मगर इसमें जो प्योर गांजा है 65 किलो है तो इसको और नेटवर्क को भी हम पूरा